So today we are starting chapter number nine that is measurement. देखो, हम डेली लाइफ में कभी ना कभी ये चीज़ यूज़ करते हैं, जैसे कि आप कभी मम्मी आपको किराना दुकान में जाने के लिए कुछ बोलते हो कि एक किलो चीनी लेके आ जाओ तो वन किलोग्राम शुगर तुमको लाना है, चीनी लाना है तो तुम ये टर्म का इस्तेमाल करते हो। ठीक है, तुम घर से स्कूल की तरफ़ जा रहे हो तो होता है ना कितना किलोमीटर तुम्हारे घर से स्कूल है तो क्या यूज़ किए? किलोमीटर डिस्टेंस के लिए यूज़ किए, ठीक है। वेट के लिए तुम क्या यूज़ किए? किलोग्राम। इसी तरह से डिस्टेंस के लिए क्या यूज़ किए? किलोमीटर। इसी तरह से दूध वाला घर में आता है तो तुम देखो, नोटिस करते हो कि तुम एक लीटर दूध लेते हो, दो लीटर लेते हो, कोई कोई तीन लीटर लेता है, तो लीटर्स में लेते हैं। क्या लेते हैं? लीटर्स। तो हम क्या देखें यहाँ पे, लिक्विड का माप, लिक्विड का माप हम किसमें लेते हैं? तो लीटर्स में लेते हैं। ओके, लीटर्स, मिली लीटर्स हो गया। इसी तरह से ग्राम, किलोग्राम, मिलीग्राम होता है। इसी तरह से किलोमीटर हो गया, मीटर हो गया। ये सब क्या है? डिस्टेंस, कोई भी चीज़। जैसे कि इसी बोर्ड का डिस्टेंस तुमको नापना है यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक, तो तुम स्केल का यूज़ करोगे, ठीक है, या टेप का जो होता है ना, टेप देखते होगे घर में। तो ये जो यूनिट है, इसके मतलब कि इस्तेमाल से हम लोग क्या करते हैं, कोई चीज़ को मेज़र करते हैं, तो उसी को क्या है हम लोग बोलेंगे, वो टर्म देते हैं मेज़रमेंट, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे आज तीनों चीज़ एक एक करके, तो इसमें ये इम्पोर्टेंट है, इसीलिए अच्छे से ध्यान से देखो। ओके, सी फर्स्ट हम लोग पढ़ेंगे लेंथ, लेंथ का यूनिट्स, ठीक है। तो कोई भी चीज़ लंबा, मतलब लेंथ का चीज़ हम नाप रहे हैं, जैसे लंबाई हो गया किसी चीज़ का, ठीक है, लेंथ हो गया, तो उसका नापने के लिए हम यूनिट का इस्तेमाल करते हैं। यूनिट माने तो जो लास्ट में नंबर्स के बाद जो यूनिट लगाते हैं, जैसे कि इसमें देखो एक मीटर होता है, ठीक है, मान लो एक मीटर है, तो एक मीटर में होते हैं सौ सेंटीमीटर, ओके, वन मीटर में होते हैं हंड्रेड सेंटीमीटर्स, ओके। <clears throat> तो ये यूनिट होता है, ये लेंथ का यूनिट है। तो स्टैंडर्ड यूनिट जो होता है ना, स्टैंडर्ड यूनिट, ठीक है, तो वो क्या होता है, मीटर होता है। मतलब मीटर में देखो सब में मीटर लगेगा, फिर आता है किलोमीटर सबसे जो बड़ा होता है, तो मीटर सब में लगेगा, तो ये क्या हो गया, स्टैंडर्ड यूनिट हो गया लेंथ का, ठीक है। तो क्वेश्चन में आ जाएगा कि यूनिट ऑफ लेंथ बताइए, what is the unit of length, तो यूनिट ऑफ लेंथ क्या होगा, मीटर होगा। उसी में जो छोटा होता है वो सेंटीमीटर होता है, उससे छोटा होता है तो मिलीमीटर होता है, ठीक है। सबसे छोटा क्या होता है, मिलीमीटर। तो हम पूछेंगे एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होता है, तो टेन मिलीमीटर्स होते हैं, ध्यान रहेगा। मतलब दस मिलीमीटर्स एक सेंटीमीटर को बनाते हैं, और सौ सेंटीमीटर्स मिलके एक मीटर बनाते हैं, और एक हजार मीटर्स बन के कितना बनाते हैं, एक किलोमीटर, ठीक है। तो मतलब एक किलोमीटर मतलब हजार मीटर, एक मीटर माने सौ सेंटीमीटर, यहाँ लिख देते फिर से, एक मीटर माने सौ सेंटीमीटर, ठीक है, सीएम, और एक C M centimetre is equal to दस मिलीमीटर, ओके। तो इस ये चीज़ को एकदम अच्छे से देख लेना, मेमोराइज कर लेना, क्योंकि यही अभी तुमको कन्वर्ट करने में है ना, बदलने में काम आएगा। तो वही चीज़ अभी पढ़ेंगे कन्वर्ट। तो कन्वर्ट कैसे करते हैं हम लोग, टॉपिक है conversion, conversion of length units. जैसे कि लिखा हुआ रहेगा क्वेश्चन में कन्वर्ट इनटू सेंटीमीटर्स, ठीक है, सेंटीमीटर में बदलिए। सेंटीमीटर को हम कैसे लिख सकते हैं, सीएम करके लिख सकते हैं ना, सीएम करके लिख सकते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन में रहेगा ए नंबर में मान लो रहेगा फोर मीटर, चार मीटर को किसमें बदलो, सेंटीमीटर में। यहाँ मेरा यूनिट क्या है, मीटर, मगर हमको बदलना है किसमें, सेंटीमीटर में। क्या करेंगे, हम जानते हैं एक मीटर माने सौ सेंटीमीटर, तो जब भी ये जो यूनिट है इससे अगर तुम बड़ा में जा रहे हो, इससे तुम बड़ा में जा रहे हो, किससे जा रहे हो, फोर, फोर मीटर है यहाँ पे, फोर मीटर का वैल्यू निकालना है। तो जब भी बड़ा इंक्रीज होता है, ठीक है, तो मल्टीप्लाई होता है। क्या होता है, मल्टीप्लाई। किस नंबर से, तो कितना बढ़े, तो चार, तो इंटू यहाँ पे चार कर देंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, four into hundred, four hundred centimetre. समझ में आया, फोर हंड्रेड सेंटीमीटर। जब भी छोटा से, एक से जब भी बड़ा जाओगे तब हमेशा मल्टीप्लाई होगा, किससे, तो जो चीज़ निकालना है उसी चीज़ से मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसको इस तरह से भी समझ सकते हो, एक से चार में गए, किससे मल्टीप्लाई किया, वन को किससे मल्टीप्लाई किए होगे, फोर से मल्टीप्लाई किए होगे, वन इंटू फोर, फोर बराबर है। जब इधर चार से मल्टीप्लाई किए हो, इक्वल टू है ना यहाँ पे, तो यहाँ इक्वल टू के बाद क्या है, सौ, यहाँ भी एक सौ, किससे, चार से मल्टीप्लाई कर दो, फोर से, ठीक है। यहाँ फोर से मल्टीप्लाई किया, फोर आया, यहाँ भी फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो हंड्रेड इंटू फोर क्या होगा, फोर हंड्रेड सेंटीमीटर। अंडरस्टूड। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको देख लेना, ओके। इसी में आएगा question convert into millimetres, convert into millimetres, M M लिख सकते हैं इसको, ठीक है, मिलीमीटर्स का। क्वेश्चन में रहेगा मान लो नाइन सेंटीमीटर है, एक क्वेश्चन है नाइन सेंटीमीटर, इसको कन्वर्ट कीजिए, ठीक है। तो हम जानते हैं कि वन सेंटीमीटर मतलब होता है दस मिलीमीटर, ओके। पर हमको वैल्यू कितना निकालना है, नाइन सेंटीमीटर का। क्या करेंगे, हम क्या बोले, यहाँ पे क्या लिखना होगा, नाइन सेंटीमीटर, क्योंकि इसी को निकालना है। एक से तुम क्या जा रहे हो, नाइन में, बड़ा हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, वन से क्या जा रहे हो, नाइन में, तो क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, टेन इंटू यही नंबर से नाइन, ठीक है, तो कितना हो गया, नाइन्टी मिलीमीटर। ओके, अच्छे से यहाँ लिख देते हैं, ये वन नहीं है, ये नाइन है। ओके, इसको इस तरह, इस तरह से भी समझ सकते हो, वन से नाइन में गए, कितना से मल्टीप्लाई किए, नाइन से। <clears throat> तो यहाँ जब नाइन से मल्टीप्लाई किए हो तो टेन को भी नाइन से मल्टीप्लाई करोगे, टेन से भी नाइन से मल्टीप्लाई करोगे तो टेन इंटू नाइन कितना होता है, नाइन्टी। इस तरह से भी समझ सकते हो। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मान लो <clears throat> ये रहेगा इस तरह से सेवन सेंटीमीटर और नाइन मिलीमीटर, इसको कन्वर्ट करना होगा मिलीमीटर में, तो कैसे करेंगे, देखो सेवन सेंटीमीटर और नाइन सेंटीमीटर दोनों साथ में है, ठीक है, मतलब दोनों का एक ही, मतलब एक सात सेंटीमीटर और नाइन मिलीमीटर दोनों एक साथ है, ठीक है। तो देखो ये जो पोर्शन है ये तो पहले से मिलीमीटर में, हमको किसमें चेंज करना था, मिलीमीटर में, ये तो पहले से ही मिलीमीटर में है, कौन सा पार्ट चेंज करना होगा, तो ये पार्ट चेंज करना होगा क्योंकि ये सेंटीमीटर में है, सेंटीमीटर है और मिलीमीटर है। पहले हमको जानना होगा एक सेंटीमीटर में कितना मिलीमीटर होता है, कितना होता है, टेन, तो टेन होता है। ये चीज़ को याद कर लोगे सब बन जाएगा, ठीक है। और हमको निकालना है कितना है, सेवन का, तो सेवन सेंटीमीटर माने वन से जा रहे हो सेवन में, ठीक है, हम बोले थे छोटा से बड़ा जाओगे तो मल्टीप्लाई होगा, टेन इंटू सेवन जो नंबर दिया उसी से मल्टीप्लाई करो तो कितना हो गया, सेवेंटी मिलीमीटर। ओके, ये तो हो गया सेवेंटी मिलीमीटर, पर ये तो तुम छोड़ दिए थे ना, ये जो पार्ट है इसके साथ में था, दोनों साथ में है, तो ये जो छोड़ दिए हो इसको तुम प्लस कर दो, यहाँ पे नाइन मिलीमीटर प्लस हो जाएगा। अब देखो ये और ये सेम हो गया, ये और मिलीमीटर मिलीमीटर सेम हो गया, तो अब ऐड हो जाएगा, ये दोनों ऐड नहीं होगा, सेवन प्लस नाइन ऐड नहीं हो, क्यों, क्योंकि ये सेंटीमीटर है, बड़ा है, ये छोटा है, यूनिट अलग अलग है, तो जब यूनिट सेम हो जाता तो ऐड हो जाता, सेवेंटी प्लस नाइन कितना होगा, सेवेंटी नाइन मिलीमीटर। ओके, तो इसको भी देख सकते हो। तो ये तुम्हारा इस तरह से कन्वर्जन का मामला चलता है, ठीक है। इसी में तुम कन्वर्ट करोगे मीटर्स में, सेम है, सेम प्रोसेस है, सेम प्रोसेस है, बस तुमको यूनिट ध्यान में रखना होगा, ठीक है। कन्वर्ट इनटू मीटर्स, मीटर्स में बदलिए, ठीक है। मान लो क्वेश्चन में रहेगा थ्री किलोमीटर्स, इसको बदलना है, हम जानते हैं कि, तो इस तरह लिखोगे we know that, we know that one kilometre is equal to one thousand metres, है ना। मीटर्स को क्या लिख सकते हैं, एम, ओके, मीटर्स। हम जानते हैं कि एक किलोमीटर मतलब हजार मीटर, निकालना कितना है, तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर निकालना है। किससे जा रहे हैं, एक से तीन में जा रहे हैं, बड़ा जा रहे हैं, छोटा से बड़ा जा रहे हैं, तो छोटा से जब भी बड़ा जाते हो तो मल्टीप्लाई हो जाता है। वन थाउजेंड इंटू थ्री कितना होगा, थ्री थाउजेंड Metres okay this will be your answer इसमें कोई भी दिक्कत नहीं लेना है। मान लो तीन किलोमीटर रहता और साथ ही साथ रहता मान लो 250 मीटर, साथ ही साथ क्या रहता 250 मीटर, दोनों साथ में। तो ये तो पहले से मीटर में है, ये पहले से मीटर में, ये क्वेश्चन है, ठीक है, ये पहले से मीटर में है, तो क्या करोगे, चेंज करना है सिर्फ इसी को। <clears throat> इसको चेंज किया कितना आया इतना, अब छोड़ कितना दिए थे 250, ऐड कर दो 250 मीटर, तो कितना हो गया, इसको इसको जोड़ेगा तो 3250 मीटर। ओके अंडरस्टूड। सी मास और वेट, मास और इसको क्या बोलेंगे, वजन बोलेंगे। ओके इसको क्या बोलते हैं, वजन। तो वजन क्या चीज होगा, जैसे कि तुम किराना दुकान का एग्जांपल लिए थे, तुमको लाना होगा चीनी, ठीक है, चीनी लाना होगा तो तुम क्या बोलते हो, एक, एक किलो चीनी या आधा किलो चीनी, ठीक है, कुछ भी है ना। मान लो प्याज लाने जाते होगे तो दो किलो तीन किलो प्याज बोलते होगे। तो ये जो किलोग्राम है ये टर्म यूज करते हैं हम लोग, किलोग्राम हो गया, ग्राम हो गया, फिर मिलीग्राम छोटा छोटा आता जाता है। तुमको अभी दो टर्म में यूज करना है, ग्राम और किलोग्राम, ठीक है। बड़ा होता है जिसमें किलो लग गया, के जहाँ लग गया ना, के का मतलब होता है वन थाउजेंड, ये भी याद रखना, के का मतलब ही होता है वन थाउजेंड। तो तुम अगर यूट्यूब में ये वीडियो देख रहे हो तो इसमें तो अभी तक इतना व्यू गया नहीं है, पर नॉर्मली कोई भी वीडियोस देखते होगे तो तुम देखना, नोटिस करना, मिलियंस होता है, पर उससे छोटा अगर होता है तो मान लो सेवेंटी वन के लिखा हुआ रहेगा, सेवेंटी वन के या फिर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स के लिखा हुआ रहेगा। के का मतलब क्या है, के का मतलब है वन थाउजेंड, के का मतलब है वन थाउजेंड। तो सेवेंटी वन इंटू वन थाउजेंड तो कितना होगा, सेवेंटी वन थाउजेंड व्यू, मतलब देख चुके हैं लोग उसको, ठीक है। तो छोटा करने के लिए, इतना लंबा ना लिखने के बजाय हम क्या लिखते हैं, के लिख देते हैं, के मतलब वन थाउजेंड। इसीलिए यहाँ भी हम क्या लिखेंगे, ग्राम। और हाँ, वजन का जो यूनिट, स्टैंडर्ड यूनिट होता है क्या होता है, ग्राम होता है, ठीक है। देखो ग्राम यहाँ है, किलोग्राम, ठीक है, मिलीग्राम, इस तरह से चलते आता है। तो ग्राम तो स्टैंडर्ड यूनिट हो गया, मगर के लगा देने से के का मतलब बताएं हम, के is equal to one thousand, ठीक है, याद रखना। तो ये तो था नॉर्मल सा बात, मगर अब इसमें टर्म्स क्या है, तो वन किलोग्राम का मतलब क्या है, वन किलोग्राम का मतलब है एक हजार ग्राम, ठीक है, ये यूनिट है, याद रखना। एक किलोग्राम का मतलब है एक हजार ग्राम। जैसे अभी पढ़े ना, one kilometre is equal to one thousand metre, तो इसी तरह से है, कुछ डिफरेंस नहीं है, बस यूनिट चेंज होगा, बस यूनिट चेंज होगा, बाकी जो वैल्यू है सेम रहेगा। ओके, वैल्यू जो है सेम रहते हैं। अब देखो आ, कुछ इसमें तुमको टर्म्स याद कर लो, जैसे कि वन के जी, वन के जी को तुम कैसे कैसे लिख सकते हो, किस तरह किस तरह लिख सकते हो, ठीक है। तो अभी हम पहले देखें कि one K G is equal to one thousand gram, okay, one thousand gram. अब वन के जी को कैसे लिख सकते हो, वन के जी को तुम और एक तरीका से लिख सकते हो, कैसे, वन थाउजेंड है तो टू इंटू फाइव हंड्रेड लिख सकते हो, two into five hundred gram, क्यों, क्योंकि मान लो ये जो वज़न करने वाला होता है ना, बटखरा जिसको बोलते हो, मान लो ये 500 ग्राम का है, ठीक है, और एक है मेरे पास इसी तरह से दो, एक हज़ार नहीं है, डायरेक्ट यही है 500 ग्राम दो, तो दो बार नहीं यूज़ कर सकते एक हज़ार के लिए। 500 प्लस 500 क्या होता है, 1000 होता है, इस तरह से भी लिख सकते हैं हम, ठीक है। और इसको हम क्या बोल सकते हैं, टू इंटू फाइव हंड्रेड को हम क्या बोल सकते हैं, फाइव हंड्रेड को हम बोल सकते हैं हाफ ग्राम, फाइव हंड्रेड को, फाइव हंड्रेड ग्राम को क्या बोल सकते हैं, हाफ किलोग्राम भी बोल सकते हैं, ओके। तो ये भी बात ध्यान रखोगे। अब जैसे कि वन किलोग्राम, वन किलोग्राम को तुम और कैसे लिख सकते हो, five into two hundred gram, दो सौ ग्राम इंटू पाँच सौ, ठीक है, दो सौ, सॉरी, दो सौ ग्राम इंटू पाँच कितना होगा, घूम फिर के आएगा वन, वन थाउजेंड, ठीक है। तो इस तरह से तुम टर्म्स दे सकते हो। वन के जी को तुम और भी इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो, दस इंटू वन हंड्रेड ग्राम, ठीक है। ये क्यों है, ये क्यों है, बस कोई भी प्रोडक्ट लेने जाते हो तो हर बार तुम क्या लेते होगे कि एक के जी तो नहीं लेते होगे ना, एक के जी का टर्म्स में ही तुम ये सामान इस वजन के हिसाब से लेते होगे, ठीक है। मान लो एक के जी का दाम है, एक के जी का दाम तुमको पता है, ठीक है, एक के जी का दाम है मान लो सौ रुपया दाम है, ठीक है, कोई भी सामान का एक के जी का दाम सौ रुपया है, मगर तुमको एक के जी नहीं लेना, तुमको कितना लेना है, सौ ग्राम लेना है, तुमको कितना लेना है, सौ ग्राम। तो इस तरह से तुम इसको डिवाइड कर सकते हो, डिवाइड कर दे सकते हो। तो क्या होता है, हंड्रेड क्या होता है, हंड्रेड होता है वन टेंथ के जी, हंड्रेड को क्या बोल सकते हैं, one tenth, okay, one tenth मतलब दस का तुम एक दस, एक, दस का एक बटा दस हिस्सा करोगे तो कितना आएगा, दस रुपया। मतलब सौ ग्राम चीज लेना चाहोगे तो कितना लगेगा तुमको, दस रुपया, जिसका दाम एक किलो का सौ रुपया था। तो इसको तुम देख लेना, पेज नंबर 134 में बहुत अच्छे से उसमें दिया हुआ है, तो इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बहुत ही आसान चीज़ है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल कुछ ले लेते हैं ताकि और क्लियर हो जाए। जैसे कि मान लो क्वेश्चन रहेगा the cost of one kilogram of onion is rupees twelve, what is the cost of four kilogram of onion, ठीक है। एक किलोग्राम प्याज का दाम बारह रुपये है, तो चार किलोग्राम प्याज का दाम कितना होगा, ठीक है। तो चार किलोग्राम का दाम, एक किलोग्राम का दाम कितना है, तो रुपीस बारह है, तो कितना जा रहा है, फोर किलोग्राम तुमको लेना है, कितना लेना है, फोर किलोग्राम। तो क्या होगा, एक से किस में गए, बड़ा में गए, तो क्या होगा, बारह इंटू फोर कितना हो गया, रुपीस फोर्टी एट। इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। मान लो यहाँ फोर के जी के बजाय यहाँ हाफ़ के जी होता, क्या होता? हाफ़ के जी। हाफ़ के जी को क्या लिख सकते हैं? हाफ़ के जी को ये भी लिख सकते हैं, यहाँ पे हाफ़ के जी के बजाय 500 ग्राम भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? 500 gram of onion, 500 gram of onion. हालांकि 500 ग्राम तो दो तीन चार पीस चढ़ेगा, तो 500 ग्राम तो क्या है, 500 ग्राम क्या होता है? टू इंटू फाइव हंड्रेड, एक किलोग्राम क्या होता है? टू इंटू फाइव हंड्रेड होता है ना। 500 प्लस 500 क्या होता है? 1000 होता है। और 500 को क्या लिख सकते हो? हाफ किलोग्राम। क्या लिख सकते हो? Half kilogram. तो कोई भी चीज़ का हाफ कर दो तो हाफ ऑफ कितना है? हाफ ऑफ ट्वेल्व कर दो, हाफ ऑफ ट्वेल्व। तो हाफ ऑफ ट्वेल्व जब करोगे तो टू सिक्स या ट्वेल्व, तो कितना होगा? रुपीज सिक्स, ठीक है। मतलब एक के जी का दाम बारह रुपया है तो आधा के जी का दाम तो आधा कर दो, इसका भी आधा कर दो, ठीक है। हाफ ऑफ ट्वेल्व तो निकल जाएगा सिक्स। तो बहुत ही आसान है, तुम देख लेना इसको, एक्सरसाइज नाइन पॉइंट टू करोगे तो ये क्लियर हो जाएगा तुम्हारा, ओके। इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, जैसे कि क्वेश्चन है the cost of one kilogram of tea is rupees two eighty, what is the cost of two hundred gram of tea. देखो दो मेथड इसका करने का, एक जो तुम्हारे लेवल का है, ठीक है, और एक जो तुम अगर समझना चाहो, इसको अप्लाई करना चाहो तो ये कर सकते हो। क्या बोल रहा है, the cost of one K G of tea is rupees दो सौ अस्सी। चाय पत्ती का एक किलोग्राम चाय पत्ती का दाम कितना है? दो सौ अस्सी रुपया। What is the cost of दो सौ ग्राम? दो सौ ग्राम, ग्राम हम जानते हैं किलोग्राम बड़ा होता है, किलोग्राम जो है बड़ा होता है, ठीक है, ग्राम से, और एक किलोग्राम मतलब हजार ग्राम होता है, ठीक है। दो सौ ग्राम, तो पहले देखो दो सौ ग्राम हजार ग्राम में कैसे कन्वर्ट करते हो, दो सौ ग्राम को क्या करोगे, तो करोगे ना five into two hundred, five into two hundred. एक के जी को तुम कैसे लिख सकते हो, एक के जी को लिख सकते हो ना फाइव इंटू टू हंड्रेड। और फाइव इंटू टू हंड्रेड क्या, इसको क्या बोल सकते हैं, अभी जस्ट हम बताते हैं कि कितना हो जाएगा हाफ। अभी बताएं कि पाँच सौ ग्राम क्या होता है, हाफ होता है। इसी तरह से अगर दो सौ ग्राम का चीज़ है तो क्या हो जाएगा, वन, ए, सॉरी सौ ग्राम का चीज़ है तो क्या हो जाएगा, वन टेंथ, ओके। और अगर दो सौ ग्राम का चीज़ है तो हो जाएगा वन फिफ्थ हो जाएगा, ठीक है। तो इसको तुम इस तरह से भी समझ सकते हो, और दूसरा तरीका है, पहले चलो इसी तरीका से इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। टू हंड्रेड ग्राम को क्या लिख सकते हैं, फाइव इंटू टू हंड्रेड, या फिर इसको लिख सकते हैं one five kilogram, one upon five kilogram या one fifth kilogram, one fifth kilogram, okay. तो इस पैसा का भी वन फिफ्थ निकाल दो, इस पैसा का भी वन फिफ्थ निकाल दो, तो वन फिफ्थ of rupees two eighty ठीक है? तो वन फिफ्थ क्या कैसे लिखते हैं? वन फिफ्थ ऑफ़ मतलब इंटू टू एट्टी ठीक है? ये डिवाइड होगा इससे मतलब टू एट्टी डिवाइड होगा फाइव फाइव से। तो यहाँ से डायरेक्ट कटो फाइव वन ज़ा फाइव कितना है? टू एट्टी है ना तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव से थर्टी या फिर इस तरह से भी कर सकते हो नॉर्मल मेथड जो डिवाइड का होता है टू एट्टी फाइव से डिवाइड करो इस तरह से फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव आया, यहाँ तीस फाइव सिक्स ज़ा थर्टी तो कितना रुपीज़ निकला? तो फिफ्टी सिक्स है ना रुपीज़ फिफ्टी सिक्स ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा।